हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel the job portal and online सेवा में, जहां मिलता है आपको ऑनलाइन सॉल्यूशन। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं HDFC limited की तरफ से new scholarship scholarship scheme launch की गई है, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नाइन्थ से लेकर ग्रेजुएशन तक के स्टूडेंट हैं तो आप इस जो स्कॉलरशिप है इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर रखा जाएगा वो उसकी हम यहाँ पर पूरी बात करने वाले हैं। और कितनी स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है अगर आप ये फॉर्म फिलअप करते हैं, अगर आप एलिजिबल है तो कितनी स्कॉलरशिप आपको मिलेगी, सारी जानकारी की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर आप नए, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ, क्योंकि हम ऐसे ही नए नए वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं HDFC limited बढ़ते कदम स्कॉलरशिप 2021-22, जो स्कॉलरशिप का नाम है वो है बढ़ते कदम स्कॉलरशिप और HDFC की तरफ से निकाली गई है for under graduate student in general and professional degrees. ठीक है, तो जो भी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट है जो जनरल डिग्री कर रहे हैं या फिर प्रोफेशनल डिग्री कर रहे हैं, उन सब के लिए यहाँ पर स्कॉलरशिप रखी गई है। Scholarship amount up to one lakh. ठीक है, तो एक लाख तक का यहाँ पर अमाउंट आपको स्कॉलरशिप अमाउंट मिल सकता है। क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें रखा गया है हम उसकी भी बात यहाँ पर करने वाले हैं। और किस किस को, कौन कौन से स्टूडेंट, मतलब नाइन्थ वालों को भी मिल सकती है, ट्वेल्थ वालों को मिल सकती है, या फिर सिर्फ अंडर ग्रेजुएट वाले स्टूडेंट के लिए यहाँ पर हम सारी बातें करने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों HDFC limited की तरफ से जो स्कॉलरशिप निकाली गई है इसका नाम है बढ़ते कदम स्कॉलरशिप 2021-22 के लिए। और यहाँ पर क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है हम पहले उसकी बात कर लेते हैं। ठीक है, तो पहले तो अबाउट द प्रोग्राम, इस प्रोग्राम के बारे में हम, हम जान लेते हैं कि एक्चुअली है क्या HDFC limited बढ़ते कदम स्कॉलरशिप। तो HDFC limited बढ़ते कदम scholarship aims to provide financial assistance to help student continue and complete their education, especially those whose family have been impacted due to the pandemic result in a risk of the student discounting their education. ठीक है, तो ये जो स्कॉलरशिप है बढ़ते कदम स्कॉलरशिप, ये उन स्टूडेंट को, उन स्टूडेंट के लिए है जो अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू करना चाहते हैं, और ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनकी फैमिली जो पेंडेमिक रिजल्ट के दौरान जो है उनकी एजुकेशन डिसकंटिन्यू हो गई थी, जिन्होंने बीच में ही इस अपनी जो है एजुकेशन छोड़ दी, अपनी पढ़ाई लिखाई छोड़ दी, उनके लिए तो ये काफ़ी अच्छी स्कॉलरशिप है। In addition in due course the programme will be offer selected candidate additional support which could include mental health and wellness counselling, career counselling and mentorship. ठीक है, और इनके अलावा स्कॉलरशिप के अलावा भी यहाँ पर बहुत सारे जो सपोर्ट है HDFC की तरफ से दिए जाते हैं, जिसमें कि mental health, wellness counselling, career counselling, mentorship वाले इस टाइप के भी अदर सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिलते हैं अगर आप इस स्कॉलरशिप के लिए जो है सिलेक्ट होते हैं तो। The scholarship Fund is exclusive meant by meeting the academic expenses of the selected candidate, which may include tuition fee, hostel fees, data recharge, online learning devices, books, stationery etc। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो स्कॉलरशिप है ये आ, जो हॉस्टल फीस वगैरह है ये सब भी आपको आ, जो है देती है। चलिए अब हम बात करते हैं स्कॉलरशिप के बारे में कि किस किस के लिए है, कौन कौन एलिजिबल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं HDFC limited बढ़ते कदम scholarship for class nine to twelfth student two thousand twenty one twenty two. ठीक है, तो यहाँ पर एक तो जो क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट उनके लिए भी है यहाँ पर एलिजिबल। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर क्या क्या रखा गया है हम उसकी भी बात करने वाले हैं, और कितनी यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, डेडलाइन क्या है ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। तो अगर आप नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर देखिए बेनिफिट्स आपको मिलता है पंद्रह हज़ार रुपये फॉर रूरल स्टूडेंट। जो गाँव के गाँव के स्कूल में पढ़ते हैं, जो गाँव वाले स्टूडेंट हैं उनको यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये की स्कॉलरशिप मिलती है। और जो अर्बन स्टूडेंट्स हैं जो सिटी या शहर में पढ़ते हैं उनके लिए यहाँ पर बीस हज़ार की जो है स्कॉलरशिप रखी गई। डेडलाइन की हम बात करें तो 15 मार्च तक आप ये जो फॉर्म है ऑनलाइन फिलअप कर सकते हैं, 15 मार्च 2022 तक। ठीक है, तो काफ़ी लंबा समय है आपके पास ये फॉर्म फिलअप करने के लिए। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, क्या इसमें एलिजिबिलिटी रखी गई है हम उसकी यहाँ पर बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप, मैं आपको यहाँ पर पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की क्राइटेरिया बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर क्या रखा गया है, हम उसकी यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो open for Indian national only. ठीक है, तो जो इंडियन है, जो स्टूडेंट इंडियन नेशनल्स हैं वो उन्हीं को यहाँ पर ये जो है स्कॉलरशिप मिलेगी। दूसरा है applicant must be studying class nine to twelfth in a recognise school. ठीक है, तो किसी भी रिकॉग्नाइज स्कूल में अक्रॉस इंडिया, इंडिया के किसी भी रिकॉग्नाइज स्कूल में नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक में स्टडी करना चाहिए स्टूडेंट। और जो एनुअली फैमिली इनकम होती है स्टूडेंट की या स्टूडेंट के फैमिली की, तो वो छः लाख से कम होना चाहिए। ठीक है, तो छः लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए फ्रॉम ऑल सोर्सेज, सारे सोर्सेज जितने भी इनकम सोर्सेज है आपकी फैमिली के सबको मिलाकर छः लाख से ज़्यादा की इनकम आपकी नहीं होती होनी चाहिए, मतलब इसमें इनकम सर्टिफिकेट आपका लगेगा। ठीक है, दूसरा है स्पेशल कंसिडरेशन फॉर स्टूडेंट, मतलब यहाँ पर स्पेशल कंसिडरेशन उन स्टूडेंट को दिया जाएगा जिन्होंने who have lost their parent earning family members. ठीक है, आ, मतलब वो ऐसे स्टूडेंट जिनका आ, जो जिनके पेरेंट्स हैं वो ड्यू टू कोविड नाइन्टीन या पेंडेमिक के दौरान जिन जिन्होंने लॉस्ट कर दिए हैं, ठीक है, और या फिर जिनके अर्निंग फैमिली मेम्बर की जो है डेथ हो चुकी है, तो उन स्टूडेंट को यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा। ठीक है, और उन स्टूडेंट को ये स्कॉलरशिप मिलेगी। Children of employee of HDFC limited and buddy for study are not eligible. ऐसे चिल्ड्रन जिनके माता पिता HDFC limited के एम्प्लॉय है वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। ठीक है, तो इस बात का भी आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है। बेनिफिट के मैंने आपको बता दिया पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार तक यहाँ पर स्कॉलरशिप आपको मिल सकती है।
और जो बीस हज़ार है वो अर्बन स्टूडेंट के, पंद्रह हज़ार जो है रूरल स्टूडेंट के लिए यहाँ पर स्कॉलरशिप है। दूसरा हम बात करें यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले, तो marksheet of the previous educational degree, ठीक है। तो जैसे आप मान लीजिए आप ट्वेल्थ क्लास के ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं और आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इलेवंथ की आपकी डिग्री, सॉरी इलेवंथ की मार्कशीट आपकी लगेगी, मतलब प्रीवियस ईयर पिछले एग्जाम की आपकी मार्कशीट यहाँ पर लगेगी। दूसरा यहाँ पे गवर्नमेंट इशू आइडेंटिटी प्रूफ, आपका एक आइडेंटिटी प्रूफ लगेगा जिसमें आप आधार कार्ड दे सकते हैं, वोटर आइडेंटिटी कार्ड दे सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हैं, पैन कार्ड दे सकते हैं, ठीक है, कोई भी एक। करंट ईयर एडमिशन प्रूफ, आपने जो जिस ईयर में आप करंट स्टडी कर रही हैं उस ईयर का आपका एडमिशन प्रूफ यहाँ पे फीस रिसिप्ट दे सकते हैं या फिर एडमिशन लेटर दे सकते हैं। उसके बाद क्राइसिस डॉक्यूमेंट आपका लगेगा, डेथ सर्टिफिकेट ऑफ पेरेंट्स और प्रूफ ऑफ जॉब लॉस, ठीक है। तो क्राइसिस डॉक्यूमेंट यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो स्कॉलरशिप है उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने ड्यू टू पेंडेमिक अपने पेरेंट्स को लॉस कर दिया है या फिर जिनके फैमिली में जो अर्निंग मेंबर थे उनकी पेंडेमिक के कारण जो है डेथ हो चुकी है, तो यहाँ पर आपका डेथ सर्टिफिकेट लगे, लगेगा, ठीक है, फैमिली मेम्बर का। Reference of two person who know the family crisis, ठीक है, और दो पर्सन का रेफरेंस लगेगा जो आपकी फैमिली को जानते हैं और जो उन जिनको पता है कि आपका पेंडेमिक के कारण क्राइसिस हुआ है, तो उनका यहाँ पर जो है दो पर्सन का आपका यहाँ पर रेफरेंस लगेगा। School, college, doctor, head of school, government office, E T C, आप किसी का भी यहाँ पर रेफरेंस दे सकते हैं। उसके बाद आपका बैंक अकाउंट डिटेल आपकी लगेगी, फोटोग्राफ आपका लगेगा और कैसे अप्लाई करना है तो अप्लाई करने के लिए मैं आपको आगे बताऊँगा। उसके पहले हम यहाँ पर पूरी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करने वाले हैं। तो ये था दोस्तों नाइन्थ टू ट्वेल्थ। अगर आप नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आप जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। पंद्रह मार्च इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे कि नेक्स्ट कौन सी क्लास के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट है एच डी एफ सी लिमिटेड बढ़ते कदम scholarship for general under graduate course है दो हज़ार इक्कीस बाईस, ठीक है। तो अगर आप अंडर ग्रेजुएट कोर्स कर रहे हैं, आप कॉलेज में हैं, तो कॉलेज के लिए भी यहाँ पर स्कॉलरशिप प्रोग्राम इन्होंने रखा है और यहाँ पर भी सेम पंद्रह मार्च डेडलाइन है इसकी, एलिजिबिलिटी भी सेम वही रहेगी, बस इसमें आपका जो है प्रीवियस ईयर की मार्कशीट, मतलब आप जैसे अभी आपने कॉलेज में एडमिशन लिया है तो आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट यहाँ पर लगेगी। बाकी डॉक्यूमेंट्स सारे वही लगने वाले हैं जो मैंने आपको पिछले वाली जो नाइन्थ टू ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट के लिए बताया, सेम डॉक्यूमेंट्स आपके लगेंगे, बस इसमें प्रीवियस ईयर की मार्कशीट चेंज होगी और बाकी सेम वही रहेगा। और ये जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये भी उन स्टूडेंट के लिए जिन्होंने पेंडेमिक के कारण अपनी फैमिली को लॉस कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर कितनी आपको जो स्कॉलरशिप मिल सकती है, चालीस हज़ार की स्कॉलरशिप मिलेगी अगर आप अंडर ग्रेजुएट कोर्स कर रहे हैं तो। नेक्स्ट है यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर नेक्स्ट जो स्कॉलरशिप स्कीम है वो है अंडर ग्रेजुएट प्रोफेशनल कोर्स के लिए, ठीक है। तो अगर आप प्रोफेशनल कोर्स लाइक बी बी टेक आप कर रहे हैं, प्रोफेशनल कोर्स आप कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको एक लाख तक की स्कॉलरशिप मिल सकती है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसमें सेम वही है, पंद्रह मार्च इसकी भी डेडलाइन रखी गई है, ठीक है। अब अप्लाई कैसे करना है? अप्लाई करने के लिए सिंपल से आपको जिस भी स्कॉलरशिप स्कीम के लिए अप्लाई करना है, जैसे मान लीजिए आपको प्रोफेशनल के लिए करना है तो प्रोफेशनल के लिए यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन आपको दिखाई देता है, ठीक है। या फिर आप इसके लिए कर रहे हैं अंडर ग्रेजुएट के लिए, जनरल अंडर, अंडर ग्रेजुएट के लिए, तो यहाँ पर भी अप्लाई नाउ का ऑप्शन है आपके पास। या फिर नाइन्थ टू ट्वेल्थ वाला आप स्कीम चूज़ कर रहे हैं तो यहाँ भी, भी अप्लाई नाउ का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो आप जिस भी स्कॉलरशिप के लिए करना चाहते हैं वहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन है। अप्लाई नाउ के ऑप्शन पर आप जैसे ही जाएंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको लॉगिन मांगेगा और लॉगिन के लिए आप चाहे तो मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी से लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसे लॉगिन करना है। I think दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है और यहाँ पर मैं आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। तो आप चाहे तो अपना जो मोबाइल नंबर उससे लॉगिन कर सकते हैं या फिर अदर मोबाइल नंबर से भी लॉगिन कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे आपको लॉगिन करना है। और लॉगिन करने के बाद आप इस, अगर आपके पास मोबाइल नंबर से आप लॉगिन नहीं करना चाहते तो don't have an account register का ऑप्शन है, यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर सकते हैं, अपना नाम और उसमें सारी डिटेल्स डाल सकते हैं, या फिर डायरेक्ट आप गूगल ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से लॉगिन कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड कर सक-, करता है कि कैसे आपको लॉगिन करना है। तो आप जैसे ही लॉगिन करने के यहाँ पर फिर एक एप्लीकेशन फॉर्म खुलकर आएगा, वो एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना होता है जिसमें आपकी सारी जानकारी आपको डिटेल्स भरनी होती है, नाम, father name, date of birth, school admission और आपका जो कॉलेज एडमिशन स्लिप वगैरह सारी डिटेल्स डालनी होती है। उसमें कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट्स और सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं। और जैसे ही आप अपलोड कर देते हैं तो ये फॉर्म आप इजीली भर पाएंगे। दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म है, इसमें कोई भी चार्ज आपका नहीं लगेगा, आप घर बैठे मोबाइल से भी भर सकते हैं, ठीक है। और चलिए अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि कैसे आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर चलिए मैं ईमेल आईडी से यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ अपना, और आप चाहे तो ईमेल आईडी से कर सकते हैं या फिर चाहे तो रजिस्टर का एक ऑप्शन है, तो जो रजिस्टर वाला ऑप्शन है उस पर भी आप क्लिक करके अपना अकाउंट बना सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम यहाँ पे रजिस्टर कर देते हैं। You have successfully logged in का यहाँ पे देखिए हम लॉगिन हो चुके हैं। और लॉगिन होने के बाद फिर से हम वहीं पर जाते हैं नीचे जहाँ से हमें अप्लाई करना है। यहाँ पे देखिए आपको अगर कुछ कन्फ्यूजन रहता है तो यहाँ पे नंबर भी दिए हैं, इस नंबर पर आप मंडे टू फ्राइडे दस बजे से छः बजे तक कॉल कर सकते हैं और अपने जो कन्फ्यूज़न है वो सारे क्वेश्चंस आप यहाँ से पूछ भी सकते हैं, आपको सारे क्वेश्चन के आंसर भी यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। अब अप्लाई नाउ पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ऐसा पेज आपके सामने खुलकर आएगा। इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिए हैं, इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ लेना है। इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आपका यहाँ पर नाम आ जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन दिखाई देगा आई नीड स्कॉलरशिप फॉर। तो यहाँ पर आपको जो है HDFC scholarship, यही बस एक ही नाम आएगा, तो इसी पर आपको सिलेक्ट करना है। और स्टार्ट एप्लीकेशन का एक ऑप्शन है, या तो आप यहाँ पर जो है क्लिक कर सकते हैं या फिर एक नीचे ऑप्शन है लॉग आउट का, तो आप लॉग आउट भी यहाँ से कर सकते हैं। सिंपल से आपको स्टार्ट एप्लीकेशन वाले फॉर्म पर ऑप्शन पर क्लिक करना है और जैसे ही आप स्टार्ट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने फिर एक नया पेज खुलकर आएगा बडी फॉर स्टडी की तरफ से। यहाँ पर आप जो है लॉगिन करने करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको सारे यहाँ पर पढ़ लेना है, यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है। Please fill the application form below with the correct information, सारी इन्फॉर्मेशन आपको करेक्ट डालनी है, ठीक है। उसके बाद आपको सबसे पहले तो अपना जो ईमेल आईडी वो वेरीफाई करना है। ईमेल आईडी वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले स्टूडेंट पर्सनल डिटेल, आपकी अपनी पर्सनल डिटेल डालनी है। आप चाहते हैं यहाँ पे वीडियो भी वॉच कर सकते हैं, यहाँ पे वीडियो भी दिए हैं, आप यहाँ पे वीडियो वॉच कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको first name, last name, email ID, mobile number, alternative mobile number, date of birth, gender, account, Aadhaar card number, physically challenge अगर आप है तो यस नो करें। अदर पर्सनल डिटेल आप यहाँ पे देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। फिर आपको परमानेंट एड्रेस डालना है। परमानेंट एड्रेस में आपको यहाँ पे address, state, district, city, pin code वगैरह सब डालना है। सेवन कंटिन्यू कर देना है। आप जैसे सेवन कंटिन्यू करेंगे तो आपका यहाँ पर पर्सनल डिटेल सेव हो जाएगी। उसके बाद आप आते हैं एजुकेशन डिटेल पर। एजुकेशन डिटेल में आपको यहाँ पर देखिए क्या क्या फिलअप करना है। एजुकेशन डिटेल में आप जैसे आएंगे यहाँ पे प्रेजेंट क्लास आपकी कौन सी वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो इसमें जैसे आप ग्रेजुएशन के लिए कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन सिलेक्ट करना है। अगर आप नाइन टू ट्वेल्थ कर रहे हैं तो वो यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको क्लास ट्वेल्थ की डिटेल डालनी है, ग्रेजुएशन की डिटेल डालनी है, ठीक है। उसके बाद नीचे आना है, फैमिली मेम्बर की डिटेल आपको डालनी है। फैमिली मेम्बर की डिटेल्स आप में यहाँ पर जो है please add minimum one earning family member, एक अर्निंग फैमिली मेम्बर की डिटेल आपको यहाँ पर डालनी है। आप चाहे तो दो या दो से ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फिर डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। Please complete your education detail before proceeding the document selection, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आपको रेफरेंस यहाँ पर जो है देना होगा, दो पर्सन का रेफरेंस जो मैंने आपको बताया था। फिर आपको यहाँ पर बैंक डिटेल्स डालनी है अपनी सारी, जो भी बैंक का अकाउंट नंबर आपका है, बैंक अकाउंट होल्डर नेम, ठीक है। उसके बाद आपको मोर अबाउट योर सेल्फ बताना है और यहाँ पर जो चेक बॉक्स है इस पर चेक मार्क पर क्लिक करके प्रीव्यू का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप प्रीव्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपका प्रीव्यू खुलकर आ जाता है। जो डिटेल आपने डाली है वो सब आपको चेकआउट कर लेना है और उसके बाद सब फाइनल सबमिट कर देना है। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया और इस तरह से आप HDFC बढ़ते कदम स्कॉलरशिप का लाभ उठा सकते हैं, इसका फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलता है हम आपसे फिर एक नए वीडियो में।